Hello everyone, welcome back to this channel Padhaku Log. My name is C S Payal Popli and आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो अलग अलग तरह की outsourcing के बारे में। पहली है हमारी बिजनेस प्रोसेस outsourcing, जिसे हम BPO के नाम से भी जानते हैं, और दूसरी है knowledge process outsourcing, जिसे हम KPO के नाम से भी बुलाते हैं। सो, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि BPO या KPO में किस नेचर का काम होता है, ये कब करवाई जाती है और इनके बीच में क्या-क्या डिफरेंसेस हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं बिजनेस प्रोसेस outsourcing के बारे में। यहाँ जो ये शब्द outsourcing आप देख पा रहे हैं, इसका मतलब अगर आपको नहीं पता है तो इसके ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो ऑलरेडी बनी हुई है, जिसे मैं यहाँ आई बटन में प्लेस कर दूंगी, जाके देख लीजिएगा। बट ब्रीफ में बताऊं तो outsourcing का मतलब होता है कि पहले जो काम आपकी ऑर्गेनाइजेशन में इन हाउस हो रहा था, उसे अब आप बाहर किसी और इंसान से, मतलब थर्ड पार्टी से करवा रहे हैं। वो काम जो पहले आप खुद कर रहे थे, बट अब टाइम की शॉर्टेज होने की वजह से या कॉस्ट कटिंग के लिए या efficiency बढ़ाने के लिए किसी भी रीज़न से अब आप बाहर किसी थर्ड पार्टी से वो काम करवा रहे हैं, तो उसे हम outsourcing बोलते हैं। outsourcing बहुत अलग-अलग तरह की हो सकती है, लेकिन मेनली जो कंफ्यूजन स्टूडेंट्स को होता है वो BPO और KPO के ऊपर होता है, इसलिए आज की वीडियो इसी दो टॉपिक्स पे डेडिकेटेड है। चलिए समझते हैं BPO का काम कैसे होता है। सी, BPO को समझने के लिए हम एग्जाम्पल लेंगे आपकी पायल मैम का। सो, आपकी पायल मैम को शौक चढ़ा है बिजनेस स्टार्ट करने का, जो कि एक्चुअली आपकी पायल मैम को बहुत सालों से चढ़ा हुआ है, बट पता नहीं एग्जीक्यूशन कब हो पाएगा। होपफुली जल्दी हो जाए। Wish me luck in the comment section. बाकी फिलहाल के लिए ये समझो कि पायल मैम को बिजनेस करने का शौक चढ़ा है, ठीक है। पायल मैम चाहती हैं कि खुद का एक बड़ा बिजनेस हो जिसमें प्रॉपर मैन्युफैक्चरिंग हो किसी प्रोडक्ट की और मस्त मार्केट में ब्रांड चले, नाम हो जाए, गुडविल हो जाए, मज़ा ही आ जाएगा। पर पायल मैम की लाइफ की एक दिक्कत है, उनको जितना कॉन्फिडेंस अपनी मैन्युफैक्चरिंग स्किल्स पे है उतना ज़्यादा कॉन्फिडेंस अपनी सेलिंग स्किल्स पे नहीं है। उनको लगता है कि ना तो उनके पास रिक्वायर्ड मैन पावर है और ना ही रिक्वायर्ड स्किल्स हैं सेलिंग पर्पस के लिए। तो मैन्युफैक्चरिंग तो इनका सॉर्टेड है, लेकिन सेलिंग एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। यहाँ पायल मैम को बिजनेस स्टडीज पढ़ाते पढ़ाते एक चीज़ दिमाग में आई कि क्यों ना मैं ये सेलिंग वाला काम किसी को आउटसोर्स कर दूं, जिसको बेसिकली सेलिंग वाला काम आता हो, जिसके पास रिक्वायर्ड मैन पावर हो, जो बाकायदा पोटेंशियल कस्टमर्स को कॉल कर करके प्रोडक्ट के फीचर्स वगैरह बताए, तो ऐसा कोई ऑर्गेनाइजेशन ढूंढ लूं। ख्याल तो बहुत ही ज़्यादा नेक था। बस जैसे ही ख्याल आया, मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट की प्रोडक्ट की और ये एक्स वाई जी कंपनी को हायर कर लिया outsourcing पर्पस के लिए।
समझते हैं कि ये एक्स वाई जी कंपनी जो है वो बेसिकली पायल मैम को इस outsourcing एक्टिविटी में क्या-क्या सर्विसेज दे रही हैं। पहली सर्विस ये है कि ये बकायदा पोटेंशियल कस्टमर्स को कॉल कर करके प्रोडक्ट के फीचर एक्सप्लेन कर रही है कि भैया देखो इस प्रोडक्ट में ऐसा है वैसा है, खरीद लीजिए, बहुत फ़ायदेमंद होगा, आपके लिए अच्छी डील है, ये डिस्काउंट मिल जाएगा, वो डिस्काउंट मिल जाएगा, ये सारी फालतू की बातें बोल रही है जिससे कस्टमर अट्रैक्ट हो और और बाकायदा प्रोडक्ट खरीद ले। दूसरा, ये जो पोटेंशियल कस्टमर्स हैं या एग्जिस्टिंग कस्टमर्स हैं उनकी जो क्वेरीज हैं प्रोडक्ट से रिलेटेड वो एंटरटेन कर रही हैं। तीसरा, कोई डिस्काउंट वगैरह आ रहा है या कोई ऑफर आ रहा है तो उनके बारे में जानकारी दे रही हैं कॉल कर करके लोगों को। और चौथा, जितनी और customer support services हो सकती हैं वो सब भी प्रोवाइड कर रही हैं प्रोडक्ट से रिलेटेड। मतलब जितनी सर्विसेज कॉल पे प्रोवाइड की जा सकती थी वो सारी की सारी एक्स वाई जी कंपनी प्रोवाइड कर रही है कस्टमर्स को on behalf of Payal ma'am. तो मैन्युफैक्चरिंग तो पायल मैम खुद से देख रही हैं, लेकिन प्रोडक्ट बिकवाने के लिए वो एक्स वाई जी कंपनी का हेल्प ले रही हैं, उनको उन्होंने outsourcing कर रखी है। अब माइट भी हो सकता है कुछ स्टूडेंट्स का कहना यहाँ पे ये हो कि मैम आपने जो एग्जाम्पल दिया है ना वो मोर और लेस outsourcing का ही एग्जाम्पल लग रहा है, इसमें ये बिजनेस प्रोसेस वाली क्या बात है, मतलब इसका क्या रेलेवेंस है। तो बेटा देखो, outsourcing जब ऐसी एक्टिविटीज की होती है जो नॉन प्राइमरी नेचर की होती हैं, जो नॉन कोर नेचर की होती हैं, जो ऐसे नेचर की होती हैं जो मेन काम नहीं है किसी भी इंसान के लिए, तो और उसमें स्किल्स भी उतनी ज़्यादा रिक्वायर्ड नहीं होती है, तो उसे हम बिजनेस प्रोसेस outsourcing बोलते हैं। यहाँ आप कोई बहुत ज़्यादा दिमाग वाला काम नहीं करवा रहे हो किसी से। ये जितने भी लोग थे, जितने भी सेल्समैन थे, ये कोई बहुत ज़्यादा दिमाग वाला काम नहीं कर रहे थे। एक महीने की ट्रेनिंग लेके प्रोडक्ट को अच्छे से समझ के ये इस पर्टिकुलर सर्विस पे बैठ गए थे काम करने के लिए। तो इनका कोई ज़्यादा दिमाग भी नहीं लग रहा था, एफर्ट्स भी नहीं लग रहे थे, बहुत ज़्यादा कोई रिसर्च, नॉलेज, इंटेलेक्चुअल ऐसा कुछ नहीं लग रहा था। बेसिक सा काम था जो हो रहा था इनके द्वारा। तो जब इस नेचर का काम होता है तो उसे हम बिजनेस प्रोसेस outsourcing बोलते हैं। यहाँ ये बोलते हैं BPO stands for business process outsourcing. It can be defined as outsourcing non-primary activities to a third party service provider. जब आप नॉन प्राइमरी नेचर की activity third party service provider को देते हैं और ये दे के आप बेसिकली अपनी कॉस्ट को डिक्रीज करना चाहते हैं या प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करना चाहते हैं या efficiency लेवल को इंक्रीज करना चाहते हैं, तो इसे हम BPO का नाम देते हैं। जैसे पायल मैम का मेन काम था मैन्युफैक्चरिंग का, सेलिंग उनका नॉन प्राइमरी नेचर का काम था, तो ऐसे में ये काम जब उन्होंने पास ऑन किया किसी थर्ड पार्टी को तो उसे हम बिजनेस प्रोसेस outsourcing का नाम दे रहे हैं।
आया इतना समझ में? चलो now let's move to knowledge process outsourcing. ये क्या होता है? अगेन आपकी पायल मैम है जिन्होंने एक मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस स्टार्ट कर लिया था और सेलिंग के लिए BPO वालों को रेफर कर रही थी। ठीक है, स्टोरी बिल्कुल वैसी ही है, उसी को आगे कंटिन्यू कर रहे हैं। अब क्या हुआ, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट चलाते चलाते पायल मैम के यहाँ पे एक बार रेड डल गई। एक बार कोई लेबर इंस्पेक्टर था, वो आ गया और देखने लग गया कि कैसे लेबर की हालत है ऑर्गेनाइजेशन में, क्या उनको सही से फैसिलिटीज मिल रही हैं, लेबर लॉस को फॉलो किया जा रहा है कि नहीं किया जा रहा है। उसने बाकायदा पायल मैम पे बहुत भारी पेनल्टी लगा दी कि भैया लेबर लॉस तो तुम फॉलो ही नहीं कर रही हो, कैंटीन ही नहीं है तुम्हारे यहाँ पे, सौ से ज़्यादा लोग काम कर रहे हैं, तुम्हारे यहाँ पे जितनी सारी औरतें काम कर रही हैं उनके बच्चों के लिए कोई फैसिलिटी नहीं है यहाँ पे। पायल मैम तो बिल्कुल ऐसी हो गई, क्या बात कर रहे हो, ये ये सब क्या होता है, इन सब चीज़ों के बारे में तो मैंने पढ़ा ही नहीं है, ये तो अलग ही चीज़ बता रहे हो आप। तो उस लेबर इंस्पेक्टर ने पायल मैम को एक सजेशन दिया कि बेटा इस बार तो पैसे दे दो तुम, इस बार तो पेनल्टी झेल लो, लेकिन कोई अच्छा सा इंसान हायर कर लो जो आपको सारी लीगल कंप्लायंसेस के बारे में बता देगा जो कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर लागू होती हैं। चलो इस बार तो पेनल्टी भर दी पायल मैम ने, लेकिन अगली बार तो बिल्कुल नहीं भरना चाहती थी पायल मैम इस तरह की पेनल्टी। तो वो मार्केट में निकल गई ढूंढने के लिए एक ऐसा इंसान जो कि सारी लीगल कंप्लायंसेस देख पाए। जब बहुत अच्छे से जांच पड़ताल करी तो पायल मैम को ये पता लगा कि मार्केट में कोई एक सिंगल इंसान नहीं है जो ये सारा काम कर पाए, क्योंकि लीगल कंप्लायंसेस देन और कंपनी के कंप्लायंसेस, इधर उधर की बातें, ऐसा सब करने के लिए बहुत सारे लोग लगेंगे। और क्योंकि ये दिमाग वाला काम है तो एक एक इंसान पचास हजार से नीचे तो बात ही नहीं कर रहा था, and that too monthly basis. Payal ma'am ने बोला भैया इतना तो बेहोतना है अपना, मतलब एक एक इंसान अगर मैं हायर करूं हर एक डिपार्टमेंट के लिए, हर एक काम के लिए, और उनको पचास पचास हजार रुपए मंथली सैलरी दूं तो, तो भैया इंसॉल्वेंट होने में पायल मैम को ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अब पायल मैम ने बोला नहीं ऐसा तो नहीं चलेगा, मैं बेसिकली क्या करती हूँ ना, एक ऐसी फर्म ढूंढती हूँ जो मेरे बिहाफ पे ये सारा का सारा काम कर दे, जितना भी रिसर्च से रिलेटेड है, जितना भी लीगल वर्क से रिलेटेड है, जितना भी और किसी रेगुलेशन को फॉलो करने से रिलेटेड है। तो और ऐसे में जितना मैं काम कराऊंगी फ्रीलांस बेसिस पे उतना मुझे पेमेंट देना पड़ेगा, अलग से ऐसे पचास पचास हजार रुपए की सैलरी नहीं पे करनी पड़ेगी।
पायल मैम ने ढूंढा कि मार्केट में क्या कोई ऐसा ऑप्शन है, तो उनको पता लगा हाँ, KPO सर्विसेज प्रोवाइड करने के नाम से ऐसी बहुत सारी कंपनीज हैं जो मार्केट में अवेलेबल हैं। सो पायल मैम ने एक कंपनी एबीसी को हायर किया और उसको KPO वाला काम दे दिया। अब यहाँ आपका क्वेश्चन हो सकता है, मैम KPO होता क्या है, ये तो एक्सप्लेन ही नहीं किया आपने। तो बेटा यहाँ देखो, जै-, जैसे सेलिंग के लिए पायल मैम ने outsourcing करी थी पिछले वाले केस में, यहाँ पे भी पायल मैम अपना काम किसी और को दे रही हैं, किसी थर्ड पार्टी को दे रही हैं, लेकिन ये जो काम है ये सेलिंग जैसा सिंपल नहीं है। ये ऐसा काम है जिसमें नॉलेज लगेगी, जिसमें स्पेशल स्किल्स लगेंगी, जिसमें स्पेशल expertise लगेंगी, जिसमें बेसिकली दिमाग, इंटेलेक्चुअल पे थोड़ा सा जोर डालना पड़ेगा। तो जब हम ऐसे नेचर की सर्विसेज लेते हैं किसी थर्ड पार्टी से तो उसे हम नॉलेज प्रोसेस outsourcing बोलते हैं। They say KPO stands for Knowledge Process Outsourcing. It refers to outsourcing highly skilled personnel to transfer or assign knowledge and processes to another company. मतलब जो हाईली स्किल्ड नेचर का काम होता है या हाईली स्किल्ड नेचर का जो नॉलेज होता है वो बेसिकली आपको पास ऑन करना होता है एक पर्टिकुलर कंपनी को जिसने आप जिसने आपको हायर किया है। The company hires other outsourcing companies that can fulfill a company's requirement. एक कंपनी बाकी कंपनीज को आउटसोर्स करती है काम जो उसकी रिक्वायरमेंट को पूरा कर सकते हैं। ये चाहे तो सेम कंट्री से भी करवा सकते हैं और चाहे तो ओवरसीज से भी करवा सकते हैं। जैसे आपने देखा होगा outsourcing बेसिकली ज़्यादातर डेवलप्ड नेशंस जो हैं वो डेवलपिंग नेशंस से करवाते हैं। क्यों करवाते हैं? क्योंकि डेवलपिंग नेशंस में आपको सस्ता मैन पावर मिल जाता है, सस्ते में आपका काम हो जाता है। ये तो आपने देखा भी होगा ना, मैक्सिमम यूएस की जो कंपनीज हैं वो जब outsourcing करती हैं तो वो इंडिया में करती हैं। मतलब एक डेवलप्ड नेशन की जो कंपनीज हैं वो outsourcing करती हैं डेवलपिंग नेशंस की कंपनीज को, उनको वो सस्ता पड़ जाता है। अब यूएस वालों को इंडिया वालों को पेमेंट देनी होगी तो एक दो डॉलर्स भी देंगे तो इंडिया वाले खुशी खुशी ले लेंगे कि भैया ये तो सौ रुपये दे रहे हैं एक छोटे से काम का। तो वही चीज़ है कि सस्ती पड़ जाती है तो ओवरसीज़ भी लोग बाग ये सारा काम करवाते हैं। लेकिन it performs a task requiring high skill with depth knowledge, expertise and interpretation power. जैसे लीगल कंप्लायंस में ऑब्वियसली आपको लीगल नॉलेज चाहिए थी, आपको उस पर रिसर्च करना था, आपको उसके बारे में जितनी इन्फॉर्मेशन थी वो निकालनी थी, सारे लॉज पढ़ने थे, रेगुलेशन कौन कौन से एप्लीकेबल होते हैं वो पढ़ने थे, तो दिमाग लगाने वाला काम था, जिसकी वजह से इस नेचर की outsourcing को हम नॉलेज प्रोसेस outsourcing बोलते हैं। देखिए बात बिल्कुल सेम ही है, outsourcing में हम करेंगे वही काम कि थर्ड पार्टी को काम ट्रांसफर करेंगे, लेकिन बिजनेस में जितने सिंपल नेचर के काम ट्रांसफर होते हैं उतने ही टेक्निकल नेचर के काम ट्रांसफर होते हैं नॉलेज प्रोसेस outsourcing में।
Now I hope KPO और BPO दोनों आपको अच्छे से समझ में आ गए हैं। अगर ऐसा है तो चलिए फिर अब इनके डिफरेंसेस पढ़ लेते हैं। फर्स्ट ये बोलते हैं इन्वॉल्व्स। कि BPO में ये बोलते हैं बैक ऑफिस और front office operations, data entry, customer care, finance and accounting, transaction, website services, HR support and payroll processing. यहाँ पे आपको एग्जाम्पल्स दे दिए हैं कौन कौन सी सर्विसेज आप BPO में करवा सकते हैं। जहाँ तक आप देखेंगे बहुत ही बेसिक नेचर के काम है जो आप BPO में करवा रहे हैं दूसरे कंपनी से। वहीं knowledge based market research, equity research, legal process, management, medical content and services and education and publishing, जितने भी सोफिस्टिकेटेड नाम हो सकते हैं वो सारे के सारे यहाँ आप देख सकते हैं। जितने भी भारी भरकम नाम होते हैं या भारी भरकम सर्विसेज होती हैं वो सारी आप यहाँ देख सकते हैं KPO में करवाई जाती हैं। एम्प्लॉय क्वालिफिकेशन, BPO में ये बोलते हैं कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा expertise नहीं चाहिए होती है, कोई बेसिक सा इंसान भी आएगा ट्रेनिंग प्रोवाइड कर देंगे, उतना तो सीख ही जाएगा, समझ ही जाएगा। लाइव एग्जाम्पल ही देख लो ना, दिल्ली में जितने भी बीपीओज हैं, मतलब जितनी भी कंपनीज हैं जो BPO सर्विसेज प्रोवाइड कर रही हैं, वहाँ पे कौन लोग काम कर रहे हैं? 21-22 साल के लौंडा लौंडी काम कर रहे हैं जो बेसिकली ग्रेजुएशन भी नहीं करके आए हुए हैं, सिंपल सा इलेवन ट्वेल्थ क्लास कंप्लीट करके आ जाते हैं, थोड़ी सी इंग्लिश बोलना सीख लेते हैं, 40 दिन की ट्रेनिंग में उनको पता नहीं क्या क्या सिखा देते हैं, फीड कर देते हैं, बस उतना ही उनको बोलना आता है और उतना ही फिर उनका बोलने का काम रहता है। लेकिन when it comes to KPO, यहाँ स्किल्ड एम्प्लॉयज चाहिए होते हैं जिनके पास एक्सपर्ट नॉलेज हो। भाई ऑब्वियसली लीगल काम अगर आप किसी को ट्रांसफर कर रहे हो तो उसको पहले लीगल नॉलेज भी तो होनी चाहिए, ऐसा थोड़ी ना हवा में ही बात करेगा और वो चल जाएगा। की बात करें तो यहाँ पे लो एंड सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं, जबकि KPO में हाई एंड सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं। कॉम्प्लेक्सिटी की बात करें तो BPO में लेस कॉम्प्लेक्स होते हैं, यहाँ पे हाईली कॉम्प्लेक्स होते हैं। टास्क की बात करें तो typically deals with non core repetitive task. यहाँ पे नॉन कोर वाली टास्क रहती हैं जो कि repetitive नेचर की रहती है, बार बार रिपीट होती रहती हैं। यहाँ पे रेपिटेशन उतना ज़्यादा नहीं होता, स्पेशलाइजेशन ज़्यादा रिक्वायर्ड होती है। स्किल्स रिक्वायर्ड, यहाँ पे बस आपको मुंह चलाना आना चाहिए, क्योंकि मुंह चलाना ही यहाँ पे बेसिक काम होता है, जबकि यहाँ पे आपको दिमाग चलाना आना चाहिए, प्रोफेशनल क्वालिफिकेशंस होनी चाहिए, तभी आप KPO वाला काम कर पाएंगे। एंड दैट्स इट. यहाँ आपने सारे डिफरेंसेस कंप्लीट कर लिए हैं। अगर कोई भी डाउट है आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अगर कोई दो टॉपिक्स पे आप चाहते हैं कि हम आप लोगों के लिए डिफरेंस बिटवीन वाली वीडियो बनाएं तो let us know in the comment section. अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक का बटन दबा दो यार, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, थोड़े से दोस्तों के साथ शेयर कर दो। जल्दी से जल्दी इस चैनल के 1 लाख सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करा दो, सो दैट मेरे को भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिले और मैं भी थोड़ी सी खुश हो जाऊँ। And that's it. Thank you so much for watching this video.